सो हाय एवरीवन, फिर से आप सभी का स्वागत है कोई नए वीडियो में। तो दोस्तों जैसे कि आप सभी को पता है कि कुछ दिन पहले मैंने जो है अपने चैनल को रिव्यू में भेजा था, Monetization के लिए जो है YouTube के पास भेजा था। और दोस्तों आप सभी की मन में ये सवाल आता होगा कि मेरा चैनल अभी तक मोनेटाइज हुआ है या नहीं हुआ है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं जो है उसी के रिलेटेड आप सभी से बात करने वाला हूं कि मेरे चैनल का जो Monetization है वो एनेबल हुआ है या नहीं हुआ है। तो वीडियो को पूरी कंप्लीट देखिएगा, यह वीडियो आपके लिए नॉलेजेबल हो सकती है। तो चलिए टाइम ना वेस्ट करते हुए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों मैंने अपने चैनल को मोनेटाइज में भेजने के लिए कौन-कौन से स्टेप मुझे फॉलो करना पड़ा या कौन-कौन से स्टेप मैंने फॉलो किया, वो सारा चीज़ का डिटेल मैंने इसमें जो नोट करके रखा है, डेट भी नोट करके रखा है, टाइम भी नोट करके रखा है, सभी चीज़ मैं आपको जो डिटेल में बताने वाला हूं। तो दोस्तों मेरे चैनल पे 1000 सब्सक्राइबर और 4000 का जो माइलस्टोन होता है वो जो है 12 मार्च 13 मार्च को जो कंप्लीट हो गया था। उसके बाद दोस्तों मैंने जो अपने चैनल को रिव्यू कर रहा था कि मेरे चैनल पे कोई ऐसा कंटेंट तो नहीं है जिसके कारण जो है YouTube मेरे चैनल को रिजेक्ट कर दे या तो जो है रीयूज कंटेंट दे दे या रिपीटेड कंटेंट दे दे करके, इस प्रकार से जो है मेरे मन में डर था। और मैंने जो है बहुत सारे वीडियोज़ के टाइटल को बदले हैं और बहुत सारे मैंने जो चेंजेस करा है, उसके बाद ही मैंने अपने चैनल को जो है YouTube के पास रिव्यू में भेजा है। तो दोस्तों मैंने अपने चैनल के Monetization के लिए 18 मार्च दोपहर 12:30 बजे जो है मैंने अप्लाई किया था। मतलब मैंने जो है होली के दिन 12:30 बजे अपने चैनल को रिव्यू में भेजा, अप्लाई किया। वहां पर जो मेरा फर्स्ट स्टेप था वो जो है 2-3 मिनट में कंप्लीट हो गया। उसमें जो है ज़्यादा कुछ नहीं करना था, बस एक टिक करना था, उसके बाद जो है वो डन हो गया था। उसके बाद दोस्तों बारी आती है सेकेंड स्टेप की। तो सेकेंड स्टेप के लिए मेरे पास जो है पहले से एडसेंस का अकाउंट था, तो मैंने यहाँ पर जो है I have AdSense account करके मैंने यहाँ पर सिलेक्ट करा। उसके बाद मैंने जो है अपने Monetization सेक्शन से सीधा जो है एडसेंस के अकाउंट पे पहुंच गया। वहां पर मुझे लिंक करने के लिए बोला गया। वहां पर मुझे जो है एग्री डिसएग्री का एक ऑप्शन आया। जैसे ही मैंने एग्री पे क्लिक किया तो वहां पर मुझे एक और ऑप्शन देखने को मिला रीडायरेक्ट का। जैसे ही मैंने उस पर क्लिक किया तो फिर से मैं जो YouTube के Monetization वाले पेज पे आ गया। फिर यहाँ पर दोस्तों जो मेरा सेकेंड स्टेप था वो इन रिव्यू में हो गया। मतलब मेरा जो सेकंड स्टेप था वो इन रिव्यू में चला गया, बारह बज के चालीस मिनट में इन रिव्यू में था। अब दोस्तों यहाँ पर जो है मुझे काफ़ी टाइम का वेट करना पड़ा, मतलब 2 घंटे 3 घंटे का। करीबन रात के 7 बजे जो है वो स्टेप डन हुआ। उसके बाद ऑटोमेटिक मेरा जो थर्ड स्टेप था वो इन रिव्यू में चला गया। मतलब मेरे चैनल का जितने भी स्टेप थे वो जो है 18 तारीख को ही कंप्लीट हो गए थे। मतलब Monetization तो ऑन नहीं हुआ था, लेकिन जो स्टेप होता है ना उसे मैंने कंप्लीट कर लिया था। उसके बाद मेरा जो थर्ड स्टेप था वो इन प्रोग्रेस में था। वहां पर YouTube के द्वारा मेरे चैनल को रिव्यू किया जाता, उसके बाद जो डिसीजन लिया जाता। लेकिन दोस्तों अट्ठारह तारीख को मेरे चैनल को कोई भी रिव्यू नहीं किया गया। उसके बाद सैटरडे आ गया, संडे आ गया, उसमें भी मेरे चैनल को कोई भी रिव्यू नहीं किया गया। वहां पर मैं बहुत ज़्यादा ही परेशान हो रहा था कि यार मेरा चैनल तो खुद का मेरा कंटेंट है, खुद का सारा चीज़ है, उसके बाद मेरे चैनल को मोनेटाइज होने में इतना समय क्यों लग रहा है। तो दोस्तों वहां पर जो है सैटरडे और संडे शायद YouTube काम नहीं करता होगा, इसी कारण मेरा जो चैनल है 2-3 दिन से पेंडिंग में रहा, मतलब इन रिव्यू में रहा।
और दोस्तों जैसे ही मंडे आया तो मंडे में मुझे जो है काफ़ी टाइम तक वेट करना पड़ा, मतलब जो है मुझे रात के 9 बजे तक वेट करना पड़ा, क्योंकि हमारे तरफ रात होता है तो अमेरिका में डे होता है। तो जब भी आपके पास मेल्स आते हैं ना, वो जो है नाइट के समय आता है, या तो आपको 4 बजे आता है या 5 बजे आता है या 3 बजे, मतलब रात में ही आपको जो ज़्यादातर मेल रिसीव होते हैं। क्योंकि दोस्तों आपको पता होगा हमारे इंडिया में यदि सुबह हो रहा है तो अमेरिका में जो है नाइट होने जा रहा है, तो यहाँ पर जो है दिन रात का फर्क देखने को मिलता है। तो दोस्तों मेरे चैनल को Monetization के रिलेटेड मुझे मंडे के रात 9 बजे एक मेल आता है YouTube की तरफ से, कुछ इस प्रकार के। आप इस मेल को देख सकते हो और इस मेल को देखने के बाद आपको पता चल ही गया होगा कि ये कौन सा मेल है। मतलब YouTube के द्वारा मेरे चैनल को जो है मोनेटाइज कर दिया गया था, पार्टनर प्रोग्राम में मेरे चैनल को जोड़ दिया गया था, वहां पर मेरा जो YouTube का Monetization है उसे इनेबल कर दिया था। फिर दोस्तों मैं अपने वाई टी स्टूडियो पे गया, मतलब जो क्रोम ब्राउजर वाला वाई टी स्टूडियो पे गया, वहाँ पर जितने सारे मेरे वीडियोस थे तो सभी के जो है Monetization ऑफ था। अब मुझे इसे ऑन करना था, तो दोस्तों मैंने जो है एक ट्रिक लगाया, सभी वीडियो को ऑल सिलेक्ट कर दिया। सिलेक्ट करने के बाद मैंने जो एक Monetization का ऑप्शन वहाँ पर मिलता है उसको आप यदि ऑन कर देते हो, ऑन करने के बाद जब आप सेव करते हो तो आपके चैनल पे जितने भी वीडियोस रहते हैं उसका Monetization On हो जाता है। तो दोस्तों उसी प्रकार से मैंने जो अपने सारे वीडियो का जितने भी Monetization ऑफ था उसे एनेबल कर दिया और दोस्तों फाइनली मेरा YouTube चैनल अब मोनेटाइज हो गया है। अब मेरे चैनल पे जो है डॉलर भी बनने लगे हैं। यदि आप कमेंट करते हो कि आप अपनी फर्स्ट अर्निंग के वीडियो बनाओ तो इसके लिए मैं जो एक वीडियो ला दूंगा, बस आप मुझे कमेंट करके बता दो। सो दोस्तों फाइनली आप सभी के प्यार और सपोर्ट से आज मेरा चैनल का Monetization On हो गया है। इसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, दिल से धन्यवाद कहना चाहता हूं कि आप सभी ने मुझे इतना ज़्यादा सपोर्ट करा है और उम्मीद करता हूं कि आगे भी आप इसी प्रकार से मुझे प्यार करते रहेंगे, सपोर्ट करते रहेंगे। सो दोस्तों आज की वीडियो पे बस इतना ही है। उम्मीद करता हूँ कि आप सभी को यह वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक करके जाना, चैनल पर नए हो और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन घंटे को ऑल पे प्रेस कर देना। तो इसी के साथ चलिए मिलते हैं एक और नए वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।